Hello everyone, मैं Gayatri how to make by Gayatri में आप सभी का स्वागत करती हूँ और आज आप लोग के लिए लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी यमी फटाफट तैयार हो जाने वाली मकर संक्रांति स्पेशल बर्फ़ी की रेसिपी। बहुत ही ईजी, बहुत ही सिंपल है, ज़्यादा कुछ इंग्रेडिएंट की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाना है। आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगी रेसिपी को फुल वॉच करिएगा और मेरी रेसिपी अच्छी लगती हो तो अपने फ्रेंड्स फैमिली में शेयर कर दीजिएगा, चैनल को बेल आइकन के साथ में सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। यहाँ पर मैंने गैस के ऊपर रख दी है कढ़ाई और गैस ऑन कर दिया है। तिल्ली डाल देते हैं सिकने के लिए, तिल्ली फटाफट सिक जाती है। मीडियम फ्लेम पे आपको सेकना है तिल्ली को और लगातार चलाते हुए। यहाँ पर मैं आधा किलो तिल्ली ली हूँ और एकदम साफ़ सुथरी तिल्ली है। आप एक बार बीन लीजिएगा, देख लीजिएगा कंकर वंकर ना हो, लेकिन जो मेरी तिल्ली है ना उसको मैंने पहले से बीन के रख लिया था। तो बस यहाँ पर मैं हाफ़ के जी तिल्ली ले रही हूँ। हाफ़ के जी तिल्ली के साथ में बर्फ़ी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। जो जो इंग्रेडिएंट और जिस नाप से मैं बताऊँगी ना उसी नाप से लेंगे तो बिल्कुल परफेक्ट बनेगी और मिठास भी उतना ही रहेगा जितना सब लोगों को पसंद आती है। अगर आप ज़्यादा मीठा खाते तो ज़्यादा ले सकते हैं। तो बस यहाँ पहले तिल्ली को सेक लेते देखिए काफ़ी अच्छे से सीख चुकी है ये। तो बस इसको ठंडा होने देते हैं। यहाँ पर ठंडा हो गई थी तिल, उसके बाद मैंने इसको इस तरह से पीस लिया था और यहाँ पर मैंने लिया है गुड़। तो ये 300 ग्राम गुड़ है। तो यहाँ पर मैंने आधा किलो तिल्ली में 300 ग्राम गुड़ लिया है, यानी कि परफेक्ट है हमारी जो बर्फ़ी उसके लिए मिठास। यहाँ पर कढ़ाई रख दी थी गैस के ऊपर, उसमें डाल दिया है मैंने गुड़। यहाँ पर मैंने थाली को घी से ग्रीस कर लिया है और इसमें डाल देती हूँ थोड़े से ड्राई फ्रूट। यहाँ पर गुड़ को मेल्ट करने के लिए मैंने बस थोड़ा सा पानी डाला था, मतलब कि तीन चार चम्मच के आसपास मैंने इसमें पानी डाला था ताकि गुड़ जले नहीं और अच्छे से मेल्ट हो जाए। तो गुड़ को हमें बस पिघलाना है, इसकी चाशनी नहीं बनानी हमें, सिर्फ गुड़ को पिघलाना है। देखिए यहाँ पर गुड़ काफ़ी अच्छे से मेल्ट हो चुका है, एक एक दाना इसका मतलब जो गुठली है ना वो पिघल गई है। उसके बाद इसमें डाल रहे हैं हम यहाँ पर ये मिल्क पाउडर। यहाँ पर मैंने वन बाउल मिल्क पाउडर लिया है। ये ऑप्शनल, अगर आप लेना चाहो तो ठीक है, नहीं तो आप स्किप कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जब ये मिक्स हो जाएगा उसके बाद इसमें हम डाल देंगे तिल्ली जो हमने पाउडर बना के रख रखी है। तो थोड़ी थोड़ी करके तिल तिल्ली डालेंगे और उसको अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। आप चाहो तो इलायची पाउडर भी डाल सकते हो, लेकिन जो गुड़ गुड़ की खुशबू, तिल्ली की खुशबू रहती है ना, वही ओरिजिनल खुशबू अच्छी लगती है। तो बस यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो पे रखना है हमको, नहीं तो ये चाशनी जो है ना ये तार छोड़ने लग जाएगी और तार वाली चाशनी हमको नहीं चाहिए, नहीं तो आपकी जो बर्फ़ी है ना वो कड़क हो जाएगी। तो बस यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स हो जाएगा उसके बाद जो घी लगी थाली है ना उसमें हम इसको सेट होने के लिए रख देंगे। यहाँ पर काफ़ी अच्छे से मिक्स हो चुका है ये, तो इसको हम घी लगी थाली में सेट होने के लिए रख देते हैं। ये देखिए इस तरह से मैं इसको डाल देती हूँ, चारों तरफ अच्छे से डाल के और इसको फैला देंगे। हाथ से फैला लीजिए आप ये, क्योंकि इतना ज़्यादा गर्म नहीं रहता है तो आप इसको हाथ से भी फैला सकते हो। और अगर ज़्यादा ठंडा हो गया तो आप इसको गर्म कर लीजिएगा, क्योंकि ठंडा होने के बाद ना तो बर्फ़ी बनती है और ना ही चिक्की बनती है। तो थोड़ा सा गर्म कर लेंगे ना तो ईजिली बन जाएगी। इससे पहले मैंने लड्डू की रेसिपी डाली है अपने चैनल पे, तो आप देख लीजिएगा। और वो भी बहुत ही ईजी, बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने बनाना बताया है। यहाँ पर देखिए अच्छे से इसको मैं फैला देती हूँ, किसी भी कटोरी में घी पीछे साइड लगा के और अच्छे से आप फैला दीजिए। ये देखिए अब इसके पीसेस कर लेते हैं, जिस भी साइज़ के आप पीसेस करना चाहो ना कर सकते हो। यहाँ पीसेस कर लेती हूँ क्योंकि अगर ठंडा हो जाएगा ना तो उतने अच्छे से पीसेस इसके नहीं कटेंगे, कड़क हो जाने के बाद फिर पीस नहीं होते हैं अच्छे से। तो बस यहाँ पर मैं पीस कर लेती हूँ इनके। तो यहाँ पर हमारी जो चिक्की है ना वो बनके तैयार हो चुकी है। ये देखिए बहुत ही अच्छे से ये आ, सेट हुई है और बहुत ही मतलब सॉफ्ट, ऐसी कड़क नहीं है जिससे से हम दांत से तोड़ें तो टूटने में दिक्कत जाए। बहुत ही सॉफ्ट बनी है, हाथ से पकड़ने पे भी खिल रही है। तो आप इसको बना के ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत ही ईजी और सिंपल तरीके से मैंने बताया है। आप लोगों को मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स फैमिली में शेयर कर दीजिएगा। फिर मिलती हूँ इसी तरह की रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।